चीन तपाक दमदम भई मैं तो इस फ्रेज से वाकिफ हूँ लेकिन अगर आप भी सोशल मीडिया ट्रेंड्स फॉलो करते हैं तो अब तक आपको भी इस टॉक अफ दाउन फ्रेज के बारे में मालूमात हासल हो चुकी होगी Facebook और Instagram की Reels और Videos में इसका इस्तमाल आजकल कुछ ज्यादा ही किया जा रहा है लेकिन बजाहिर बेमानी से लगने वाली यह अलफाज आए कहां से और यह देखते ही देखते सोशल मीडिया पर इतने मकबूल कैसे हो गए सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म चिन टपाक दमडम के कॉंटेंट से भरे हुए हैं और इस मीम ने तसावीर से लेकर वीडियो और आडियो क्लिप्स तक बेशुमार शकले इक्तियार की और जिन सारिफीन ने इसे वीडियो में इस्तिमाल किया इनकी वीवर्शिप में काफी इजाफा देखा गिया कुछ ने तो शौकिया रिल्स बगारा बनाई एक के बाद एक वीडियो क्लिप्स और मीम सामने आते गए और यूँ ये ट्रेंड ही चल पड़ा भारती मीडिया के मताबिक चिंट पाक डम-डम मशहूर जमाना भारती कार्टून छोटा भीम के एक मनफी किरदार टाकिया का तक्या कलाम है अगर आप ने ये कार्टून देखा है तो टाकिया के जंतर मंतर से आप वाकिफ होगे ताहम कुछ सोशल मीडिया सारिफी ने इस बारे में भी निशान दही की कि 1967 में रिलीज होने वाली फिल्म लड़का लड़की में किशोर कुमार ने भी चिंट पाक डमडम से मुमासल तक्याय कलाम इस्तमाल किया था सोशल मीडिया पर शेयर की जाने वाली फिल्म की कलिप्स में किशोर कुमार को चिंट पाक डमडम का तक्याय कलाम अदा करते देखा और सुरा जा सकता है अब इन अलफास के मानी क्या हैं ये तो कोई नहीं जानता लेकिन अगर आप सोशल मीडिया ट्रेंट स्वालो करते हैं तो यकिनन आपने भी इस पर कुछ ना कुछ कॉंटेंट बनाने का जरूर सोचा होगा तो फिर आपके खयाल में इस फिक्रे के क्या मानी हो सकते हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बना है